जिस लड़के को लगेगा उसको 100 में 100 मार्च्स लाना है, उसका कभी रिजन नहीं होगा, इस्पेसली कमपटिशन में, ये स्टेटजी बोर्ड में काम करती है, जब आप बोर्ड के एजाम दे रहें तेंथ में एक्रिक में इंटर में वह वी सीव एमसी उसमें काम कर दो सब्वोज करो कि आप कहां सो नंबर का कोस्टन आ रहा है कितने नंबर का सो भगवान उतर जाएगा तो सो करेंगा इसका सबसे बेस्ट इन जो यह सबसे इसका 50 परसेंट किजिए कि हमको यह वाला कि यह टॉपिक हमको पड़ लेना 50% यह डिसाइड कीजे कि यह सारी चीजे हमें नहीं छूटनी चाहिए क्योंकि एक्जाम में जब कोश्चन को एक्जामीनर बनाता है तो उसको ऐसा नहीं है कि पागल है उठा और आके कोश्चन बना के चल दिया उसे SSC का लेना है या बीपीएसी का लेना यूपीएसी का ऐसा नहीं कि काॉष्चन देना एक्जाम लेना मेरे ले के चला गया और यह 20% उनहीं को दिया जाता है, जो बहुत होसियार समजते हैं आपने आपको, ताकि उन्हें बर्बाद कर दिया जाए। यह 20% कोस्टन किसी कीमत पर आप से नहीं हो सकता है। देखो बहूरcil, यह 20% कभ मों हो सकता है बोर्ट के एक्जाम में, बोट के एक्जाम में आप 100 में 100 करो लेकिन जिसने यहां सोच लिया आप कभी-कभी देखते होंगे कुछ को हम बड़ा सीरियसली बताते होंगे कुछी किसी कोश्चन को बता के इगनूर कर देते हैं जनते किसको यह बीस परसेंट हो रीजन के आए कि आपको हर एक सब्जेक्ट देखना है हम यह बीस परसेंट भी बढ़ा सकते हैं लेकिन फिर निकत क्या होगा फिर आपसे रीजनिं पूरा लेस चुड़े एक को राजबंस तो कुछ नहीं छोड़े लेकिन फिर भी हम क्या करते हैं कोसिस यह करते हैं कि कम से कम यह वाला तो सबस्वरा किसी कीमत पर नचूटे यह वाला नहीं छूटे रेजल्ट यही दिलाता है जिनका कमाज इस पर हो जाए उनका रेजल् जाते हम भी रात में देके लड़का सीजल की तैयरी कर रहा था काइट का मैथ बना रहा है मतलब क्या कर लोगे यार 20% वाले में जाओगे इसमें जाओगे न हंडेड में हंडेड लागे आप बाकि इंगिलिस चोबट होगा फिर टीर वन में रीजिनिंग जियस चोबट हो जाओगा तो कभी भी आप अपने आपको ओभार मत समझें आप में से भी कुछ लड़का और कुछ लड़की ओभार एडवांस होते होंगे सब किसमें जाता है सब इस परसेंट में उगरा उसका रेजल्ट नहीं चाहिए उसको क्या चाहिए टॉप करना एक लड़की ती टॉप में चल गए सा बहुत से केवल टीना डावी ये स्वेता सिंग का इसे हजारों के जामपल मिले कि कट आप से केवल कितना नंबर एक दो या तीन नंबर जाते और उसके बाद जब ओवराल मेंस काया तो पूरे ओल अबर इंडिया में चले गए तो यह बस 20-25 मिनट देखिए ये आपसे कोई नहीं चीन सकता है सब लोग को समझा रहे हैं रेचल देने के बहुत कम हम इस सब पर चर्चा करते हैं आते होंगे देखते होंगे कल कहा तक बढ़ाय थे अचल दिया इस पर ध्यान दीजेगा उसके वाए मेहनत चीज से करना है इस व यह तो सब लोग को आता है माक्स कोनों इग्यां में बैठिएगा आपको इसन थोड़े जीरो पाके आईएगा लगबग लगबग तो इतना ही आगा इस इस समय ध्यान से लेके पढ़ना है तो जितना आपका मेटेरियल है या जो हम पढ़ाते हैं तो हम भी इसी को ध्यान म होते हैं तो यहां बहुत मजा आता है जब इसमें घुसते हैं तो थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है और जब इसमें घुसते हैं तो बोरिंग लगने लगता है क्या लगने लगता है तो सबस्राइए हमरा फेलो करा रहा है पढ़ाई को बोरिंग भी बना रहा है तो हम को भी गम ने मारा तुम को भी गम ने मारा इस गम को मारे डालो